बाबा एक साल पहले tiger 3 का अनाउंसमेंट हुआ था, याद है आपको, जिसमें भाई katrina kaif जो थी वो स्टंट वगैरह कर रहे थे और अपने भाई जो थे वो सो रहे थे हमेशा, मतलब वो सो रहे थे भाई, मतलब salman khan यानी कि ड्राइवर, शूटर और पता नहीं क्या क्या, बहुत सारे रोल्स हैं इनके।
क्या बोला तूने?
तो भाई अपने सो रहे थे, लेकिन यार एक साल हो चुके हैं, ना कोई टीजर, ना कुछ ट्रेलर, ना कोई अपडेट, ना कुछ भी, मतलब क्या है ये? तो क्या ये एक पब्लिसिटी स्टंट है या फिर टाइगर जवान से डर गई है, या फिर ये जवान का फॉर्मूला फॉलो कर रही है? नमस्कार, मेरा नाम है सार्थक और आप सभी देख रहे हैं it's saartalk show, जहां आज हम बात करने वाले हैं tiger 3 की। तो भाई क्या है ना कि tiger 3 का वैसे तो बहुत ज्यादा बोलबाला है, बहुत ज्यादा क्रेज है, क्योंकि पब्लिक के सामने YRF की ये तीसरी स्पाईवर्स की मूवी आ रही है और इस बार तो ज्यादा स्पाईवर्स में ध्यान दिया जा रहा है। बहुत ज्यादा बॉलीवुड ना वो एवेंजर वाला काम करने वाले हैं, बहुत सारे स्पाइस को मिलाने वाले हैं और फिर वहां पे एक साथ कुछ ना कुछ धमाका देने वाले हैं। सुनने में आ रहा है कि tiger 3 में बहुत बड़े बड़े कैमियोज दिखाने वाले हैं, जिससे बहुत सारी लिंक्स चालू होगी, बहुत ज्यादा लिंक होगी मूवी, और ये लिंक एक बड़े स्पाईवर्स के तरफ इशारा करने वाली है। लेकिन बर्थडे ऐसा था ना कि कानून के हिसाब से अभी तक तो ट्रेलर आ जाना चाहिए था, और ट्रेलर नहीं भी दिए तो भाई टीजर तो आ जाना था। लेकिन यार याद है आपको जवान ने कैसा किया था? जवान ने भी कुछ इसी तरीके का फंडा अपनाया था कि भाई हाइप बनने दो, हाइप बनने दो, फिर एकदम से ट्रेलर और टीजर पटक के सबकी बोलती बंद कर दो। तो क्या tiger 3 भी ऐसा करने वाली है? पता नहीं। वैसे तो सुनने में आ रहा है कि इसमें कैमियो होने वाला है shahrukh khan का और ऋतिक रोशन का। जी हाँ, ऋतिक रोशन और shahrukh khan, क्योंकि ये भी YRF की स्पाईवर्स का एक हिस्सा है, तो यहां पर टाइगर वर्सेस पठान करके कुछ कुछ क्रेज चल रहा है। तो हो सकता है कि ट्रेलर shahrukh khan के बर्थडे यानी कि 2 नवंबर को आए, और होने को तो ये भी हो सकता है कि ये मूवी फ्लॉप हो जाए, क्योंकि भाई salman khan बहुत ज्यादा रिजिड हो गए हैं। भाई साहब, salman khan को आप पुराने salman khan और नए salman khan में कंपैरिजन मार सकते हैं। मैं दिन ब दिन देखता हूं कि shahrukh khan में एक फ्लेक्सिबिलिटी है कि भाई shahrukh khan को जिस तरीके के रोल बताओ, जिस तरीके की एक्टिंग कराना चाहो आप करवा सकते हो। लेकिन उसी जगह अगर हम salman khan की बात करते हैं बाबू, तो salman khan के अंदर ना एक रिजिड फैक्टर आ गया है। आप लोगों को क्या लगता है? पुराने salman khan को अगर मैं देखता हूं तो सलमान भाई कैसे थे कि हम आपके हैं कौन देख लो या बजरंगी भाईजान देख लो, वहां पे ना बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल होते थे। salman khan का रोल बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल कि यार मस्त हर तरह की एक्टिंग इमोशन कर लेता है, एक्शन वगैरह सब, सुल्तान देख लो, सब मूवी में वो कर लेता है। लेकिन धीरे धीरे ना शरीर उनका रिजिड हो गया है भाई। आजकल की सलमान की किसी का भाई किसी की जान को मैं कैसे बोल सकता हूं, अम्मी जान कहते हैं। लेकिन दोस्तों इस तरीके की मूवी किसी का भाई किसी की जान देखी है आपने? मतलब यार क्रिंज इंटू 100 कर दिया यार। सलमान का कंटेंट मुझे लगता है कि सलमान के हिसाब से लिखा जा रहा है, और अगर ये हरकतें tiger 3 में भी होगी तो कहीं देखो सबकी आशाएं तो बहुत ज्यादा, क्योंकि जवान के बाद सबकी हाइप बहुत बढ़ गई कि भाई स्पाईवर्स जो है, इंडिया का स्पाईवर्स आसमान छूने वाला है। सबकी एक उम्मीद है, क्योंकि वॉर भी हमने देखी थी ऋतिक रोशन की, वही बहुत अच्छी मूवी थी, डिसेंट मूवी थी। फिलहाल जवान हमने देख ली, जवान देखने के बाद तो भाई सबके अरमान जो है वो आसमान छू रहे हैं कि भाई अब क्या करने वाली है सलमान की फिल्म। देखो सलमान का क्रेज तो बहुत ज्यादा है, लेकिन फिल्म में मुझे कुछ दिक्कतें लग रही हैं जो शायद आपको भी समझ में आएंगी। तो पास आओ और पास आओ, अब सुनो कि भाई जवान के समय में उसका डायरेक्टर एटली था। एटली साउथ इंडियन फिल्में बनाता था जो बहुत अच्छी फिल्में होती थी। म्यूजिक अनिरुद्ध का था जो कि बहुत अच्छा था। मैं इस बार म्यूजिक की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन डायरेक्टर की बात कर रहा हूं। डायरेक्टर इसमें कौन था? एटली था। जवान में एटली था। लेकिन टाइगर 3 में कौन है डायरेक्टर पता है आपको? टाइगर 3 में है मनीष शर्मा। मनीष शर्मा की फिल्में आपको मैं गिनवाता हूं, बैंड बाजा बारात, सुई धागा, फैन और मतलब इस टाइप की मूवीज यार। मतलब ये ना रोमांटिक या फिर मतलब थोड़ी ऐसी फैमिली ओरिएंटेड फिल्में बनाया करता था। ये एक्शन फिल्म में आ रहा है, पता नहीं यार, इसमें मुझे दिक्कत लग रही है। दूसरा विलन, विलन कौन है मूवी का पता है? टाइगर 3 में विलन बनने वाले हैं Emraan Hashmi. Emraan Hashmi अच्छी एक्टिंग करते हैं, बढ़िया है, वंस अपॉन अ टाइम में बहुत अच्छी एक्टिंग करी इनने। विलन का रोल अच्छे से निभा लेंगे, मुझे उम्मीद तो अच्छी है इनसे, लेकिन फिर भी ना ऐसी पॉजिटिव वाइब थोड़ी कम आ रही है यार, पता नहीं क्यों। आपको लगता है क्या? देखो बड़े कैमियोज हैं, बड़ी फिल्म है, इससे फर्क नहीं पड़ता है। मुझे फर्क पड़ता है ना स्टोरी लाइन से, डायरेक्शन से, तब तो एक्टिंग अच्छी होती है। तो भाई स्टोरी लाइन की बात करता हूँ या डायरेक्शन की बात मैं करूँ तो मनीष शर्मा है जिनसे मुझे अपेक्षाएं कम है, सच बोलूँ तो। दूसरी तरफ salman khan है, salman khan से भी मुझे ना मतलब यार अच्छी एक्टिंग कर सकते हैं, वो बहुत अच्छी एक्टिंग कर सकते हैं, उनकी बहुत अच्छी अच्छी मूवीज बन चुकी हैं, लेकिन अब पता नहीं यार वो बहुत ज़्यादा रिजिड प्ले करते हैं कि भाई भाई ने जो बोल दिया ना भाई वही करता है। अरे भाई यार क्यों करते हो यार, जो बोल दिए वो यार, कुछ और भी किया करो ना, मतलब कि जनता जो चाह रही है वो करो ना यार, सब आपसे इतना प्यार करते हैं यार, आप तो आप हो यार। क्या बोल दिया, बंदूक से ना उड़ा दे मुझे, लेकिन भाई मैं जो दिल में था वो बोल देता हूँ यार, वो सब बातें छोड़ो आप। फिलहाल हम बात करते हैं कि भाई स्पाईवर्स की ये तीसरी मूवी है जिसमें बहुत सारे कैमियोज हैं, ऋतिक रोशन है, Emraan Hashmi है, shahrukh khan है और खुद सलमान भगवान है। तो भाई साहब बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। देखते हैं फिल्म में क्या तड़का मसाला, कैसी स्टोरी लाइन डालते हैं। ऊपर से मुझे मनीष शर्मा का डायरेक्शन देखना है कि मनीष भाई ने इसमें ऐसा ऐसा क्या कर दिया है कि इनको भाई एक्शन डायरेक्टर या फिर इनको रख लिया गया डायरेक्शन में, पता नहीं भाई। लेकिन जो भी हो भाई, हमें तो रिव्यूज देना है, हमें तो आप लोगों से बातें करनी है, जो कि भाई हम करते रहेंगे। फिलहाल मैंने ये घोषणा कर दी है कि भाई shahrukh khan के बर्थडे में इसका ट्रेलर आने वाला है, और नहीं आया तो यहाँ पे आप कमेंट करके बोलना कि साले झूठ बोलता है, लेकिन भाई मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, आप लोग आओ देखो, क्योंकि भाई आएगा तो उसी दिन। बहुत ज्यादा पॉजिटिव फीलिंग आ रही है। मिलते हैं नेक्स्ट रिव्यू में दोस्तों, और तब हम बात करने वाले हैं shahrukh khan की, salman khan की आने वाली कुछ नई मूवीज की, और भी नए रिव्यूज की, और भी नए ट्रेलर्स की। बने रहो मेरे साथ मेरे चैनल में और सब्सक्राइब करते जाओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।